नमस्कार दोस्तों, Apical Agri Academy के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। साथियों, आज हम पढ़ने वाले हैं Soil, Manure and Fertilizer, यानी कि मृदा, खाद एवं उर्वरक के ऊपर कुछ क्वेश्चन जो आपकी एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं और कुछ ऐसे क्वेश्चन जो आगे भी एग्जाम में आ सकते हैं। साथियों, ये जो हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं ये आपकी कितनी भी एग्रीकल्चर की जो एग्जाम होती है हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। और कई बार छात्रों का ऐसा कहना होता है कि बेसिक क्वेश्चन ही हमारे गलत होते हैं, कोई नया क्वेश्चन अगर आ जाता है तो वो तो एक बार सही हो सकता है, लेकिन बेसिक क्वेश्चन जो है वो बहुत सारे गलत हो जाते हैं। तो यहाँ पर हम आज जो डिस्कस करने वाले हैं ये बेसिक क्वेश्चन की बात करेंगे और एडवांस लेवल के क्वेश्चन की भी बात करने वाले हैं। और जिस प्रकार से हम लोग अलग-अलग डिपार्टमेंट की वीडियो जो है यहाँ पर अवेलेबल करा रहे हैं, तो आज हम लोग soil science, manure and fertilizer के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। आइए हम बात करेंगे आज के पहले क्वेश्चन के बारे में। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन लिखा है the relative proportion of the soil particle. Soil particle देखिए, जो मिट्टी के जो कण होते हैं उनके रिलेटिव प्रोपोर्शन यानी कि उनके सापेक्षिक अनुपात को हम क्या कहते हैं। जिस प्रकार से सोइल के अंदर तीन प्रकार के पार्टिकल होते हैं, तीन प्रकार के मिट्टी में कण होते हैं, सैंड, सिल्ट और क्ले। तो जो सैंड, सिल्ट और क्ले का जो आपेक्षिक अनुपात होता है उसको क्या कहा जाता है दोस्तों? उसको सोइल टेक्सचर या मृदा गठन कहा जाता है। और आपको एक बात का ध्यान रखना है कि सोइल टेक्सचर या जो मृदा गठन होता है ये मिट्टी में पाए जाने वाले जो कण होते हैं सैंड, सिल्ट और क्ले, इनके अनुपात को हम कहते हैं। और सोइल टेक्सचर जो होता है दोस्तों वो परमानेंट सोइल प्रॉपर्टी या मिट्टी का स्थायी भौतिक गुण होता है जिसको हम लोग चेंज नहीं कर सकते। तो कई बार एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन भी आता है कि the permanent soil property या मिट्टी का स्थायी भौतिक गुण कौन सा होता है, तो आपको ध्यान रखना है कि सोइल टेक्सचर या मृदा गठन को हम लोग परमानेंट प्रॉपर्टी भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the real density of the soil. मिट्टी के अंदर जो रियल डेंसिटी होती है, जो वास्तविक घनत्व होता है, उसको हम और क्या कह सकते हैं। और ये आपके एग्जाम में पूछा हो दोस्तों, तो रियल डेंसिटी या हम कह सकते हैं ट्रू डेंसिटी या वास्तविक जो घनत्व होता है उसी को कण घनत्व या पार्टिकल डेंसिटी भी कहा जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि the real density of the soil is also known as particle density और ट्रू डेंसिटी, या हम कह सकते हैं कि इसको सत्य घनत्व, वास्तविक घनत्व या कण घनत्व भी हम कह सकते हैं उसको। और दोस्तों रियल डेंसिटी जो है इसकी वैल्यू भी आपकी एग्जाम में कई बार पूछी गई है, तो यहाँ पर 2.66 या 2.65 जो है ये इसकी रियल डेंसिटी की वैल्यू होती है जो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, mineral for the red colour of the soil.
मिट्टी में जो लाल रंग होता है उसके लिए कौन सा खनिज जिम्मेदार होता है? क्वेश्चन क्या है हमारा? Mineral responsible for the red colour of the soil. मिट्टी का अगर जो लाल रंग है तो वो कौन से खनिज की प्रधानता के कारण होता है? कौन सा मिनरल जो है वो रेड कलर के लिए जिम्मेदार होता है? दोस्तों यहाँ हमारा आंसर आएगा हेमेटाइट। तो आपको ध्यान रखना कि हेमेटाइट जो मिनरल है वो मिट्टी के रेड कलर या लाल रंग के लिए जिम्मेदार होता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, father of field experimentation, field experimentation के जनक कौन है? और यहाँ पर जो साइंटिस्ट है बहुत ही महत्वपूर्ण है और इन्होंने ही आ, फील्ड एक्सपेरिमेंट का जो कंसेप्ट है वो दिया था। तो यहाँ पर साइंटिस्ट का नाम है दोस्तों father of the field experimentation और यहाँ पर है बोसेनगोल्ट। तो बोसेनगोल्ट एक बहुत ही महान वैज्ञानिक जिन्होंने फील्ड प्लॉट एक्सपेरिमेंट के बाद का जो कंसेप्ट है वो दिया था। आपकी एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा most available form of the phosphorus, यानी कि फास्फोरस के जो अलग-अलग रूप है उसमें से फास्फोरस का कौन सा रूप है जो अधिकांश पौधों के लिए मुख्यतः उपलब्ध होने वाला रूप है, या ऐसा कह सकते हैं कि पौधे अधिकांशतः जो पौधे होते हैं वो फास्फोरस को कौन से रूप में ग्रहण करना पसंद करते हैं। दोस्तों फास्फोरस का जो मोस्ट अवेलेबल फॉर्म है वो है एच टू पी ओ फोर। और आपको ध्यान रखना है ये जो H two P O four form है दोस्तों, ये मोनोकैल्शियम फास्फेट जो हम लोग फर्टिलाइजर का इस्तेमाल करते हैं, उर्वरक का इस्तेमाल करते हैं, तो जो मोनोकैल्शियम फास्फेट होते हैं उसके अंदर एच टू पी ओ फोर पाया जाता है। और अधिकांश जो पौधे हैं, most of the plants uptake the phosphorus in H two P O four form, इसी रूप में फास्फोरस को पौधे ग्रहण भी करते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, cobalt is an essential element for. देखिए जो कोबाल्ट तत्व है, जनरली हम बात करें तो हमारे जो 17 असेंशियल एलिमेंट है, 17 हमारे जो अनिवार्य तत्व है, चाहे हम सी एच ओ की हम बात करें, एन पी के की बात करें, कैल्शियम मैग्नीशियम सल्फर की हम बात करें, या फिर iron zinc boron copper molybdenum manganese chlorine और निकिल की हम बात करें, ये जो मैंने 17 एलिमेंट के नाम लिए जो कि असेंशियल या अनिवार्य तत्व होते हैं, उसमें कोबाल्ट का नाम नहीं है। लेकिन फिर भी अगर कोबाल्ट किसी फसल के लिए अगर लाभदायक हो सकता है, बेनिफिशियल हो सकता है, तो क्वेश्चन है cobalt is an essential element for which type of the crop. तो फोडर क्रॉप जो चारे वाली फसलें दोस्तों, उनके लिए कोबाल्ट अनिवार्य तत्व माना गया है। या हम कह सकते हैं कि कोबाल्ट किस प्रकार से, अ, इन फसलों के लिए लाभदायक हो सकता है, तो फोडर क्रॉप जो है चारे वाली फसलें, उनके लिए कोबाल्ट लाभदायक होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, element responsible for the pollen development. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है। ऐसा कौन सा तत्व है जो पराग कणों के विकास में, पराग कणों के, अ, डेवलपमेंट में योगदान देता है, या हम कह सकते हैं कि ऐसा कौन सा एलिमेंट है जिसकी वजह से पोलन डेवलप होते हैं, जिसकी वजह से, अ, फ्लावर के अंदर जो है वो फर्टिलिटी आती है या फूलों का बांझपन दूर हो जाता है। इसका उल्टा क्वेश्चन भी ये बनेगा कि ऐसा कौन सा एलिमेंट है जिसकी कमी से फूलों में बांझपन आ जाता है, या name of the element which is which is if if the deficiency of the element causes the sterility in the flower, यानी कि अगर एलिमेंट की कमी होगी तो फ्लावर में स्टेरिलिटी या बांझपन आ जाता है दोस्तों। तो बोरान एक ऐसा तत्व है जो परागकणों के अंकुरण के लिए जिम्मेदार होता है, पोलन डेवलपमेंट के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? बोरॉन। या यूं कह सकते हैं कि the deficiency of the boron causes sterility of the flower, या बोरॉन की अगर कमी होगी तो फूलों में बांझपन भी आ जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, element lost more through leaching, ऐसा कौन सा तत्व है, एलिमेंट ऐसा कौन सा तत्व है जिसकी हानि लीचिंग के द्वारा, निक्षालन के द्वारा सबसे ज्यादा होती है। देखिए दोस्तों, लीचिंग की हम बात करें, जब कोई एलिमेंट पानी के साथ में घुल करके मिट्टी में जड़ क्षेत्र से भी बहुत नीचे डीप प्लेसमेंट हो जाता है उसका, कोई तत्व पानी के साथ घुल करके जड़ों से बहुत दूर चला गया है, उसको हम लोग बोलते हैं लीचिंग या निक्षालन। और वो कौन सा तत्व है जिसकी लीचिंग सबसे ज़्यादा होती है, तो वो है नाइट्रोजन। और नाइट्रोजन के अंदर भी नाइट्रोजन अलग-अलग फॉर्म में प्लांट जो है वो अपटेक करते हैं। नाइट्रेट के फॉर्म में भी प्लांट जो है वो नाइट्रोजन को लेते हैं, अमोनिकल फॉर्म में भी लेते हैं, एमाइड के फॉर्म में भी लेते हैं। तो ऐसा क्वेश्चन आया कि नाइट्रोजन का कौन सा फॉर्म जिसकी लीचिंग ज़्यादा होती है, तो जो एन ओ थ्री नाइट्रेट जो रूप होता है दोस्तों, उसकी लीचिंग सबसे ज़्यादा होती है। तो हम कह सकते हैं कि nitrate form of the nitrogen is most prone for the leaching, यानी कि नाइट्रोजन का जो नाइट्रेट वाला रूप होता है उसकी लीचिंग या निक्षालन बहुत ज़्यादा होता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ऑर्गेनिक नाइट्रोजिनस Fertilizer, क्या पूछा है? ऑर्गेनिक यानी कि कार्बनिक उर्वरक का नाम बताना है जो नाइट्रोजन की पूर्ति करता। दोस्तों जनरली हम बात करते हैं तो Fertilizer जो होते हैं वो इनऑर्गेनिक नेचर के होते हैं, अकार्बनिक प्रकृति के होते हैं। Most of the fertilizers are inorganic in the nature, अधिकांश हमारे उर्वरक अकार्बनिक प्रकृति के, लेकिन दो उर्वरक ऐसे हैं जो कार्बनिक प्रकृति के हैं, ऑर्गेनिक नेचर के हैं, और वो एक, एक प्रकार से एक्सेप्शन या अपवाद कहलाते हैं। दोस्तों एक तो होता है यूरिया और एक होता है कैल्शियम साइनामाइड। तो यूरिया और कैल्शियम साइनामाइड ये ऐसे Fertilizer हैं जो ऑर्गेनिक नेचर के हैं और नाइट्रोजन की पूर्ति करते हैं। तो आपकी एग्जाम का बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है कि मोस्ट ऑफ द Fertilizer, अधिकांश उर्वरक कैसे होते हैं? इनऑर्गेनिक, अकार्बनिक होते हैं। लेकिन ऑर्गेनिक Fertilizer की हम बात करेंगे तो यूरिया बेस्ट एग्जाम्पल है, यूरिया और कैल्शियम साइनामाइड। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Immobile elements in the plants. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इमोबाइल यानी कि जो गति नहीं करेगा, अगतिशील। इमोबाइल यानी कि अगतिशील तत्व की बात कर रहा है, काय में? प्लांट में। तो ऐसे कौन से तत्व हैं जो पौधों के अंदर गति नहीं करते हैं, वो प्लांट के अंदर इमोबाइल हैं। देखिए दोस्तों, हमारा आंसर है कैल्शियम और बोरान।
अब ये प्लांट में अगर मोबाइल नहीं है, पौधे में गति नहीं कर रहे, इसका मतलब क्या है कि पौधों के लोअर पोर्शन, नीचे वाले भाग में ही रह जाएंगे। अब अगर कोई एलिमेंट है जो प्लांट के अंदर नीचे वाले रूट जोन के आसपास ही रह गया है, ऊपरी हिस्से में गया ही नहीं है, इसका मतलब ये हुआ कि जो एलिमेंट पौधे में गति नहीं करेगा उसकी कमी ऊपर वाले हिस्से में रहेगी। तो जो एपिकल बड होती है, ऊपर की जो शीर्ष कलिकाएं होती है, वहां पर जिसकी कमी दिखाई दे वो इमोबाइल होगा। तो यहाँ पर कैल्शियम और बोरान अगर प्लांट के अंदर इमोबाइल है, अगतिशील है, इसका मतलब है कि इन दोनों की कमी कहाँ रहेगी, क्योंकि गति करके ऊपर तो जा नहीं रहे, तो इनकी कमी कहाँ रहेगी, एपिकल जो बड होती है, ऊपर की जो कलिकाएं होती है, शीर्ष कलिकाएं, वहां पर कैल्शियम और बोरान की कमी होती है। यही इसी क्वेश्चन को अगर वो मॉडिफाइड करके पूछेंगे तो क्या पूछेंगे, the deficiency of the calcium and boron is appear at which part of the plant, यानी कि कैल्शियम और बोरान की कमी पौधे के कौन से भाग पर दिखाई देती है, हम बोलेंगे बड के ऊपर, कलिकाओं के ऊपर दिखाई देती है। क्यों दिखाई देती है, क्योंकि ये इमोबाइल है तो पौधे के नीचे वाले हिस्से में ही रहते हैं, ऊपर तक जा नहीं पाते। अगला क्वेश्चन दोस्तों, micro elements available in alkaline pH. कितना बढ़िया क्वेश्चन दोस्तों, ऐसे माइक्रो एलिमेंट, ऐसे सूक्ष्म तत्वों का नाम बताना है जो एल्केलाइन यानी कि क्षारीय पीएच पर उपलब्ध होता है। दोस्तों most of the micro elements, अधिकांश जो हमारे सूक्ष्म तत्व हैं वो सब एसिडिक पीएच, अम्लीय पीएच पर अवेलेबल होते हैं, यानी कि सात से कम पीएच पर अवेलेबल होते हैं अधिकांश हमारे माइक्रो एलिमेंट। माइक्रो एलिमेंट की हम बात करें तो iron, zinc, boron, copper, molybdenum, manganese, nickel और क्लोरीन, ये आठ हमारे माइक्रो एलिमेंट है। इन आठ माइक्रो एलिमेंट में दोस्तों सिर्फ एक एलिमेंट ऐसा है, वो है मोलिब्डेनम, जो कि एल्केलाइन पीएच यानी कि मोर देन 8.5 पीएच, साढ़े आठ से भी ज़्यादा पीएच पर अवेलेबल होता है। वो एकमात्र माइक्रो एलिमेंट है, वो कौन है, मोलिब्डेनम। बाकी जितने भी है माइक्रो एलिमेंट सब एसिडिक पीएच, अम्लीय पीएच पर आते हैं, और जो बोरान होता है, बोरोन, वो न्यूट्रल पीएच पर अवेलेबल होता है। तो माइक्रो एलिमेंट के बारे में आपको ध्यान रखना है कि मोलिब्डेनम जो होता है वो साढ़े आठ से भी ज़्यादा, मोर देन 8.5 पीएच पर अवेलेबल होता है मोलिब्डेनम। बोरान की हम बात करेंगे तो वो न्यूट्रल पीएच, उदासीन पीएच पर पौधों को मिलता है, और बाकी जो छह हमारे बाकी बचे हुए माइक्रो एलिमेंट है वो एसिडिक पीएच पर अवेलेबल होते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, question number twelve, Solan chalk soil. Solan chalk soil कौन सी मिट्टी को कहा जाता है? दोस्तों सोलन चाक सोइल जो है दोस्तों, इसको हम लोग सेलाइन सोइल या लवणीय मृदा भी कहते हैं। सेलाइन सोइल जिसका पीएच मान सेवन से लेकर 8.5 के बीच में होता है, तो सात से साढ़े आठ के बीच का जो पीएच होता है वो लवणीय मृदा सेलाइन सोइल का होता है, उसको सोलन चाक भी कहते हैं, और इसी को हम लोग व्हाइट अल्कली सोइल भी कहते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि Solan chalk soil is also known as white alkali soil या सफेद क्षारीय मृदा, और उसी को हम लोग क्या कह सकते हैं, लवणी या सेलाइन सोइल कहते हैं। इसका पीएच मान 8.5 से कम होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पहला ब्लाइट, देखिए पहला ब्लाइट एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, एक व्याधि है। तो पहला ब्लाइट एक व्याधि है किसकी? शुगर के यानी कि गन्ने की। तो पहला ब्लाइट, ब्लाइट जनरली हम लोग पढ़ते हैं कि ब्लाइट जो होता है वो फंगस से होने वाली डिसीज है, लेकिन यहाँ पर पहला ब्लाइट जो शुगर केन में गन्ने में लगता है वो एक एलिमेंट की कमी से लगता है। तो वो कौन से तत्व है दोस्तों? तो वो है मैग्नीज। तो गन्ने के अंदर शुगर केन में पहला ब्लाइट का कारण क्या है? मैग्नीज की कमी, the deficiency of the manganese causes pahala blight in the sugar cane. अगला क्वेश्चन दोस्तों, की ऑफ लाइफ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। की ऑफ लाइफ या ऐसा एलिमेंट, ऐसा तत्व जिसको जीवन की कुंजी कहा जाता है। दोस्तों फास्फोरस को जीवन की कुंजी या की ऑफ लाइफ कहा जाता है। फास्फोरस एकमात्र ऐसा तत्व है जिसकी कमी होने पर पौधे अपना जीवन चक्र पूरा नहीं कर पाते। Phosphorus is the only element which deficiency causes the incomplete life cycle of the plant, यानी पौधे का जीवन चक्र अधूरा रह जाता है, इसलिए फास्फोरस को, और फास्फोरस जो दोस्तों वो प्लांट के अंदर, अंदर एनर्जी करेंसी का मेन सोर्स होता है, ऊर्जा के स्रोत का मुख्य जो है फैक्टर वो है हमारा फास्फोरस। एटीपी का पार्ट होता है ये, इसको की ऑफ लाइफ या जीवन की कुंजी भी हम कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, size of the clay particle. Size of the clay यानी कि मिट्टी के अंदर जो तीन प्रकार के कण होते हैं, सैंड, सिल्ट और क्ले। सबसे छोटा finest particle of the soil, मिट्टी का सबसे बारीक कण जिसको हम लोग क्ले कहते हैं, क्ले को हिंदी में मृत्तिका भी कहा जाता है। तो क्ले या जो मृत्तिका होती है उसका आकार कितना होता है दोस्तों, यहाँ पर साइज है लेस देन 0.002 mm, यानी कि 0.002 मिलीमीटर से भी जो कम साइज के कण होते हैं उनको हम लोग क्ले या मृत्तिका कण कहते हैं, और ये मिट्टी के सबसे बारीक कण होते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ब्लैक Soil, काली मिट्टी। ब्लैक Soil को हम लोग काली मिट्टी कहते हैं। जनरली हमारे इंडिया के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर जो है वो ब्लैक कॉटन Soil या कपास की काली मिट्टी पाई जाती है। और जो ब्लैक Soil दोस्तों, काली मिट्टी, इसके लिए हम बात करें कि ये इसके अंदर स्वेलिंग यानी फूलने का और क्रैकिंग यानी कि दरार पड़ने की समस्याएं पाई जाती है। जब ये भीगती है, वेट Soil होती है तो ये फूल जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, और ड्राइंग होने पर या सूखने पर इसमें क्रैक्स यानी कि दरारें आ जाती है। और ये काली मिट्टी जो है दोस्तों, ये कौन से ऑर्डर, कौन से गण में आती है? तो ब्लैक Soil जो होता है वो वर्टिसोल ऑर्डर में आती है। ये आपकी एग्जाम में कई बार पूछा हुआ है कि वर्टिसोल जो ऑर्डर है, जैसे कि हम बात करें तो मिट्टी को अलग-अलग 12 यानी कि 12 अलग-अलग ऑर्डर या बारह, बारह अलग-अलग गणों में विभाजित किया गया है। तो वर्टिसोल जो ऑर्डर है उसमें कौन, कौन सी मिट्टी आती है? उसमें ब्लैक Soil या काली मिट्टी आती है, और ये महाराष्ट्र में पाई जाती है। जनरली हम बात करें तो ब्लैक Soil को रेगर Soil भी कहा जाता है। तो ब्लैक Soil जो है दोस्तों उसको रेगर Soil भी कहते हैं हम लोग। और ये कौन से गण में आती है? ये वर्टिसोल में आती है। और क्रैकिंग की या self tillage property, last year एक क्वेश्चन आया था, self tillage property of the soil, यानी कि मिट्टी का स्वतः भूपरिष्करण का जो गुण है, यानी मिट्टी अपने आप को टर्न कर लेती है, वो कौन सी मिट्टी होती है? तो ब्लैक Soil को हम कहते हैं, काली मिट्टी को, सेल्फ टिलेज प्रॉपर्टी वाली मिट्टी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, red soil is present in the state, यानी कि जो लाल मिट्टी होती है वो कौन से राज्य में पाई जाती है? Red soil generally south India, दक्षिण भारत के अंदर, तमिलनाडु की हम बात करें, टीएन यानी कि तमिलनाडु और केरला के अंदर लाल मिट्टी पाई जाती है। और दोस्तों लाल मिट्टी जो होती है इसकी हम बात करें तो ये बहुत ही जल्दी पानी को छोड़ देती है, तो यहाँ पर हमें ड्रेनेज की अलग से रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो लाल मिट्टी का एक बहुत अच्छा गुण है कि वो लंबे समय तक पानी को रोक के रखती नहीं है। तो ये लाल मिट्टी जो है रेड Soil वो तमिलनाडु और केरला में पाई जाती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है साल्टेशन, बहुत अच्छा नाम है साल्टेशन। साल्टेशन को हम हिंदी में उत्परिवर्तन कहते हैं। साल्टेशन क्या है दोस्तों? एक्चुअल में विंड इरोजन या एयर इरोजन या हवा के द्वारा, वायु के द्वारा होने वाले मिट्टी के कटाव को हम साल्टेशन कहते हैं। तो विंड इरोजन, वायु के द्वारा होने वाला कटाव, तो वायु क्षरण को हम लोग साल्टेशन कहते हैं। और साल्टेशन जो है दोस्तों एक्चुअल में ये टेनिस की बॉल जिस प्रकार से हम, हम टेनिस की बॉल को जब बाउंस करवाते हैं तो जिस प्रकार से वो बाउंस होकर के बार बार जमीन पर गिरती है, ऊपर उठती है, ठीक उसी प्रकार से पार्टिकल जब बाउंस होकर के एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं उसको साल्टेशन कहा जाता है। और एयर इरोजन में सबसे अधिक जो परसेंटेज होता है वो साल्टेशन का ही होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि साल्टेशन जिसको हिंदी में उत्परिवर्तन कहते हैं वो विंड इरोजन या एयर इरोजन या हवा के द्वारा मिट्टी के कटाव से संबंधित होता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, खादर Soil. खादर Soil किसे कहते हैं? साथियों भारत के अंदर जो सबसे अधिक उपजाऊ मृदा होती है, the most fertile soil of the India, Bharat की सबसे अधिक उपजाऊ जो मिट्टी है जिसको एलुवियल Soil या जलोढ़ मिट्टी हम कहते हैं। तो यहाँ पर जो जलोढ़ मिट्टी है वो अगर नई जलोढ़ मिट्टी है, न्यू एलुवियल Soil, देखिए खादर Soil यानी कि न्यू एलुवियल Soil, नई जलोढ़ मिट्टी को खादर Soil कहते हैं। अगर यही जलोढ़ मिट्टी, यही एलुवियल Soil अगर पुरानी हो जाती है तो उसको बांगर कहा जाता है। तो खादर और बांगर ये दो ऐसे टर्म है दोस्तों। खादर एक्चुअल में न्यू एलुवियल Soil या नई जलोढ़ मिट्टी के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है, जबकि जो बांगर होता है वो ओल्ड एलुवियल Soil या पुरानी जलोढ़ मिट्टी के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्रॉप लॉगिन। देखिए ये जो क्वेश्चन है कि क्रॉप लॉगिन जो टेक्निक है ये सबसे पहले कौन सी क्रॉप के ऊपर लागू की गई थी? दोस्तों फसल का नाम है शुगर केन यानी कि गन्ना। तो क्रॉप लॉगिन जो टेक्निक है ये diagnosis of the nutrients in the leaves of the plant, पौधे की पत्तियों में पोषक तत्वों की जांच करने की विधि है क्रॉप लॉग इन। और ये कौन सी फसल में सबसे पहले लागू की गई थी? तो बोलेंगे इसका एक्सपेरिमेंट शुगर केन यानी कि गन्ने में किया गया था हवाई द्वीप के ऊपर। और इसके जो साइंटिस्ट है वो है एच एफ क्लेमेंट। तो आपको ध्यान रखना है कि क्रॉप लॉग इन टेक्निक का यूज शुगर केन में किया गया था, पहली बात। दूसरी बात, ये पत्तियों के अंदर पोषक तत्वों को जांच करने की एक विधि है, method of the diagnosis of the deficiency of the elements in the leaves. और ये एच एफ क्लेमेंट जो साइंटिस्ट है उन्होंने हवाई द्वीप के अंदर इसका इस्तेमाल किया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हॉट मैन्योर किसे कहते हैं? What you mean by hot manure? Hot यानी कि गर्म खाद किसे कहते हैं? दोस्तों यहाँ पर हॉर्स यानी कि घोड़ा और शिप यानी कि भेड़, तो हॉर्स और शिप का जो एक्सक्रीटा होता है यानी कि घोड़े और भेड़ का जो मलमूत्र होता है, उनका जो गोबर होता है, उससे जो खाद तैयार होती है उसको हॉट मैन्योर कहा जाता है। ये आपकी एग्जाम के अंदर पूछा गया है कि हॉट मैन्योर का मतलब कौन से एनिमल की मैन्योर को हम लोग हॉट मैन्योर कहेंगे, तो हॉर्स और शिप के लिए रहेगा ये। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, hilly soils are, hilly soil are यानी कि जो पहाड़ी मृदाएं होती है वो किस प्रकार की होती है, और ये क्वेश्चन भी आपकी एग्जाम में कई बार आया हुआ है। Hilly soils are the acidic in the nature, जो पहाड़ी मिट्टी होती है वो अम्लीय प्रकृति की होती है, क्योंकि पहाड़ों पर जब बारिश होती है तो वहाँ पर जितना भी जो कैल्शियम है वो वॉश आउट हो जाता है, वहाँ से धुल करके आ जाता है और फिर वहाँ की मिट्टी जो है वो अम्लीय हो जाती है। तो पहाड़ी मृदाएं हमेशा अम्लीय होती है, hilly soils are acidic in the nature, ये आपको याद रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है टूरमेलिन। देखिए दोस्तों टूरमेलिन एक मिनरल, एक खनिज का नाम है, और टूरमेलिन जो मिनरल होता है इससे कौन सा एलिमेंट प्राप्त होता है, तो हम कहेंगे tourmaline mineral is the source of the boron, यानी कि जो टूरमेलिन नाम का खनिज होता है ये बोरान नामक सूक्ष्म तत्व का स्रोत होता है, या टूरमेलिन से बोरान की प्राप्ति होती है। दोस्तों इस प्रकार से सोइल साइंस, मैन्योर और Fertilizer के लिए हम लोगों ने ये कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। आइए हम बात करेंगे सोइल साइंस के ऊपर, Manure और Fertilizer के ऊपर कुछ और भी ऐसे क्वेश्चन मैंने आपके लिए निकाले हैं जो आपकी एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकते हैं। आइए दोस्तों हम बात करेंगे सोइल साइंस के ऊपर अगले कुछ क्वेश्चन के बारे में, और इसके पहले कि हम लोग बाकी के क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करें, कल का जो हमारा लेक्चर रहेगा दोस्तों वो बहुत सारे बच्चों ने कहा था कि सर हमें लाइव स्टॉक प्रोडक्शन या एनिमल हस्बेंड्री के ऊपर भी कुछ क्वेश्चन अवेलेबल करवाइए। तो नेक्स्ट जो वीडियो रहेगा हमारा उसमें हम लोग एनिमल हस्बेंड्री या लाइव स्टॉक प्रोडक्शन या पशुपालन के ऊपर जो है वो क्वेश्चन लेकर के आने वाले हैं। तो जो लोग सिस्टमेटिक तरीके से पूरी तैयारी कर रहे हैं उनकी डिमांड के अकॉर्डिंग ही हम लोग यहाँ पर अलग-अलग डिपार्टमेंट के वीडियो जो है वो अवेलेबल करवाने वाले हैं। तो कल का हमारा जो वीडियो रहेगा दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो वो एनिमल हस्बेंड्री के ऊपर रहेगा। आइए हम बात करेंगे आज के कुछ क्वेश्चन जो सोइल साइंस के ऊपर और भी इंपॉर्टेंट होते हैं। देखिए यहाँ क्वेश्चन लिखा हुआ है ideal ratio of the NPK. हम बात करें सोइल के अंदर जब हम अलग-अलग प्रकार की क्रॉप लगाते हैं, फसल लगाते हैं, तो एनपीके का आदर्श अनुपात क्या होना चाहिए। दोस्तों जनरली ये जो रेशो हम बात करेंगे ideal ratio of the NPK, ये पर्टिकुलरली सीरियल क्रॉप या अनाज वाली फसलों की हम बात करें या वीट और राइस की हम बात करें, तो उन फसलों में जब एनपीके का इस्तेमाल करते हैं तो उनका रेशो क्या रखा जाता है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे एनपीके का रेशो होना चाहिए four is to two is to one, यानी कि चार अनुपात दो अनुपात एक। एग्जाम्पल के तौर पे हम बात करें वीट या गेहूं की हम बात करें तो इरिगेटेड जो वीट है, सिंचित जो गेहूं होता है, उसमें नाइट्रोजन 120 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर दी जाती है या 120 किलोग्राम नाइट्रोजन का रिकमेंडेशन है।
तो नाइट्रोजन अगर 120 है तो फास्फोरस कितना होना चाहिए? 60, और पोटाश कितना होना चाहिए? 30। तो यहाँ पर 30, 60 और 120 इनका रेशियो क्या जाएगा? Four is to two is to one. तो जो सीरियल क्रॉप होती है हमारी, खास करके वीट और राइस की हम बात करें तो एन पी के का रेशियो 4 टू 1 होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, capillary and non capillary pores. देखिए Soil के अंदर, मिट्टी के अंदर दो प्रकार के पोर होते हैं, कैपिलरी और नॉन कैपिलरी। कैपिलरी पोर को हम लोग बोलते हैं माइक्रोपोर और नॉन कैपिलरी को बोलते हैं मैक्रोपोर, यानी कि सूक्ष्म रंध्र और वृहद रंध्र। दोस्तों मिट्टी में ये जो दोनों प्रकार के रंध्र होते हैं, दोनों का अपना अपना महत्व है, दोनों प्रकार के पोर जो है वो मिट्टी में होना चाहिए। तो इनका रेशो कितना होना चाहिए, तो आपको ध्यान रखना है। आपकी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कैपिलरी और नॉन कैपिलरी यानी कि केशी और अकेशी या माइक्रो और मैक्रो जो पोर है उनका ratio one is to one या फिफ्टी इज टू फिफ्टी, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट आधे आधे पोर दोनों होना चाहिए, यानी कि दोनों का रेशियो जो होना चाहिए वो बराबर होना चाहिए, एक अनुपात एक, वन इज टू वन, यानी कि इक्वल प्रोपोर्शन, दोनों की मात्राएं बराबर बराबर होना चाहिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, most dominant mineral on earth crust. Earth crust, earth crust यानी कि भूपर्पटी, और इस भूपर्पटी में अर्थ क्रस्ट में सबसे डोमिनेंट मिनरल, सबसे प्रभावशाली, सबसे प्रमुख रूप से पाया जाने वाला खनिज कौन से? तो पृथ्वी की भूपर्पटी की हम बात करें तो यहाँ पर सबसे मुख्य जो पाया जाने वाला खनिज है वो होता है फेल्सपार। और ये आपकी एग्जाम में कई बार पूछा हुआ है कि अर्थ क्रस्ट में मेन जो मिनरल होता है वो कौन सा होता है, तो फेल्सपार जो है वो मोस्ट डोमिनेटिंग मिनरल होता है कहाँ पर? अर्थ क्रस्ट में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, basic property of the soil, मिट्टी की बेसिक प्रॉपर्टी किसे कहते हैं? मिट्टी का जो मूल गुण होता है वो क्या होता है दोस्तों? Soil टेक्सचर या मृदा गठन को Soil या मिट्टी की बेसिक प्रॉपर्टी कहा जाता है। तो आपकी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि Soil की बेसिक प्रॉपर्टी क्या होती है, तो Soil टेक्सचर या मृदा का जो गठन होता है उसको बेसिक प्रॉपर्टी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, elements binding the primary particles. मिट्टी के अंदर जो प्राइमरी पार्टिकल, जो प्राथमिक कण होते हैं उनको आपस में बांध करके कणपुंज Soil एग्रीगेट का निर्माण करने के लिए कौन सा एलिमेंट रिस्पॉन्सिबल होता है, या हम यूं कह सकते हैं कि मिट्टी के प्राथमिक कणों को आपस में बांधने वाला तत्व कौन सा होता है। दोस्तों यहाँ पर जो कैल्शियम है ये मिट्टी के प्राइमरी एलिमेंट को आपस में बांधने का कार्य करता है। तो हम बोल सकते हैं कि the element responsible for the binding of the primary particles of the soils is calcium. तो ये मिट्टी के कणों को बांधने का काम करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, M O P, M O P यानी कि म्यूरेट ऑफ पोटास। इसी एम ओ पी को हम लोग के सी एल पोटेशियम क्लोराइड भी कहते हैं। और ये एम ओ पी दोस्तों MOP is not used in, यानी कि हम इस एमओपी या म्यूरेट ऑफ पोटास को या पोटेशियम क्लोराइड को कौन सी फसलों में इस्तेमाल नहीं कर सकते। दोस्तों जो शुगर कंटेनिंग क्रॉप है, हायर शुगर क्रॉप है, लाइक शुगर केन की हम बात करें, गन्ने की बात करें, चुकंदर की हम बात करें, पोटेटो यानी कि हम आलू की बात करें, तो इन फसलों में और इसके अलावा टोबैको यानी कि तंबाकू में, इन फसलों में हम लोग एमओपी या पोटेशियम क्लोराइड का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो एमओपी किन किन फसलों के लिए हानिकारक हो सकता है? जिनमें शुगर कंटेंट ज़्यादा होता है, जैसे कि शुगर केन यानी कि गन्ना, शुगर बीट यानी कि चुकंदर, पोटेटो, स्वीट पोटेटो यानी कि आलू और शकरकंद, और साथ में है, अ, टोबैको यानी कि तंबाकू। चूंकि तंबाकू की जो बर्निंग क्वालिटी होती है उसको भी जो क्लोराइड होता है वो डिस्टर्ब कर देता है, तो ये एमओपी इन फसलों में हम लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, classes suitable for the agriculture, यूं कह सकते हैं कि classes suitable for the crop production according to land capability classification. पूरा क्वेश्चन जो है हमारा, हालांकि आप देख रहे होंगे कि मैंने बोर्ड के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन लिख दिए दोस्तों टाइम को कवर करने के लिए, सिंपल, और दूसरा कोई हमारा मकसद नहीं है, टाइम को कवर करने के लिए और कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हम लोग आप तक पहुंचा पाए उसको कवर करने के लिए मैंने यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो बढ़ा दिए हैं। तो यहाँ पर पूरा क्वेश्चन मैंने लिखा नहीं है, पूरा क्वेश्चन मैं यहाँ पर रिपीट कर रहा हूँ। According to land capability classification the classes of the soils which are suitable for the crop production, यानी कि भूमि क्षमता वर्गीकरण के अनुसार मिट्टी की कौन-कौन से वर्ग हैं जो फसल उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण हैं या जिनमें फसल उत्पादन हम लोग कर सकते हैं। दोस्तों लैंड कैपेबिलिटी क्लासिफिकेशन में मिट्टी की आठ क्लासेस है, कितनी? एट कैटेगरीज है, उसमें से फर्स्ट से लेकर फोर्थ तक, पहली से लेकर चौथी कैटेगरी जो है वन टू थ्री फोर, इन चार क्लासेस के अंदर हम लोग क्रॉप प्रोडक्शन कर सकते हैं। ये एग्रीकल्चर के लिए सुटेबल होती है और बाद की जो चार क्लासेस है वो फसल लगाने के लिए महत्वपूर्ण नहीं है, उनका इस्तेमाल हम लोग फसल लगाने के लिए नहीं करते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि टोटल क्लासेस कितनी है, आठ क्लासेस है, जिसमें से फसल कहाँ लगाते हैं, खाली शुरू की चार क्लासेस में लगाते हैं। अगला क्वेश्चन है the nature and properties of the soil. दोस्तों एक बुक का नाम है, एक पुस्तक है the nature and property of the soil, और इस बुक को, इस पुस्तक को लिखने वाले साइंटिस्ट कौन है, इसके राइटर कौन है? दोस्तों इस बुक को लिखने वाले साइंटिस्ट है डॉक्टर एन सी ब्रेडी। और ये किताब एग्जाम में कई बार पूछी गई है, कई बार क्वेश्चन आता है कि the nature and property of the soil जो बुक है वो कौन से वैज्ञानिक ने लिखी है। तो आपको ध्यान रखना है कि एन सी ब्रेडी ने इस किताब को लिखा है, मिट्टी के प्रकृति एवं उसके गुण के बारे में जो, जो बुक है दोस्तों, तो ये राइटर आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है एक्सप्लोजिव Fertilizer, आ, या हम कह सकते हैं एक्सप्लोजिव Fertilizer या विस्फोटक उर्वरक, यानी कि ऐसा फर्टिलाइजर जिसका अगर स्टोरेज प्रॉपर तरीके से नहीं किया जाता है तो वह एक्सप्लोजिव हो सकता है, वह विस्फोटक हो सकता है। यूं कह सकते हैं कि, आ, ऐसा कौन सा उर्वरक है जो बम बनाने में काम आता है।
ठीक है, या दीपावली में जो हम लोग पटाखे वगैरह जलाते हैं वहां पर भी कौन से केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है, तो एक्सप्लोजिव Fertilizer के नाम पे आता है दोस्तों अमोनियम नाइट्रेट। और अमोनियम नाइट्रेट ही वो Fertilizer है जिसके स्टोरेज के लिए हमें बहुत ही ज़्यादा सावधानी रखना पड़ती है। जनरली हर किसी पर्सन को इसका स्टोरेज करने की परमिशन नहीं मिलती, क्योंकि ये मॉइस्चर जब इसको मिल जाता है, नमी जब मिल जाती है, तो फिर ये मॉइस्चर के साथ में रिएक्शन करके ये एक्सप्लोजिव या विस्फोटक हो सकता है, तो इसका स्टोरेज करना बहुत ही डेंजरस होता है। तो वो कौन सा उर्वरक है जो विस्फोटक प्रकृति का होता है, तो अमोनियम नाइट्रेट आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है dominant mineral, dominant element in the soil. देखिए अब ये क्वेश्चन था dominant, most dominant mineral on earth crust, तो वहां पर मिनरल की बात की थी, यहां पर बात की है dominant element in the soil, यानी कि मिट्टी में कौन सा तत्व बहुत ही डोमिनेंट, कौन सा तत्व बहुत ही प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, या ऐसा एलिमेंट जिसका कंसंट्रेशन मिट्टी में ज्यादा होता है। दोस्तों मिट्टी में मुख्य रूप से पाया जाने वाला तत्व होता है ऑक्सीजन, उसके बाद सेकंड नंबर पे आता है सिलिकॉन, ठीक है। तो अगर चीफ एलिमेंट की बात करें, मुख्य तत्व ऑक्सीजन है, सेकंड नंबर पर सिलिकॉन, थर्ड नंबर पर एल्यूमिनियम और फोर्थ नंबर पर आयरन आता है। तो ऑक्सीजन फर्स्ट, सेकंड नंबर पर सिलिकॉन, थर्ड नंबर पर एल्यूमिनियम और फोर्थ नंबर पर आयरन आता है। तो ये सीक्वेंस आपको याद रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है rock containing more than 65% silicon oxide. Rock यानी कि ऐसी चट्टान, हम बात करें इग्नियस रॉक की हम बात करें, आग्नेय चट्टान की हम बात करें, ऐसी आग्नेय चट्टान जिसमें सिलिकॉन ऑक्साइड की जो मात्रा है वो 65% से भी ज्यादा होती है, तो ऐसी चट्टान को हम लोग अम्लीय आग्नेय चट्टान कहते हैं। ऐसी चट्टान का नेचर जो होता है वो एसिडिक होता है। अब आपकी एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आ सकता है, the acidic igneous, igneous rock यानी कि जो अम्लीय आग्नेय चट्टान होती है उसमें सिलिका की मात्रा कितनी होती है, तो अम्लीय आग्नेय चट्टान जो है वो एसिडिक जो रॉक होती है उसमें सिलिकॉन ऑक्साइड की मात्रा 65% से भी ज्यादा होती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, the smallest volume of the soil, मिट्टी का सबसे छोटा आयतन, smallest volume of the soil, मिट्टी के सबसे छोटे आयतन को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, उसको पेडोन कहा जाता है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है what is the pedon, तो पेडोन क्या होता है, मिट्टी के सबसे छोटे आयतन को या smallest volume of the soil is known as pedon. अगला क्वेश्चन है ESP of the alkaline soil. ESP यानी कि exchangeable sodium percentage, exchangeable sodium percentage यानी कि विनिमयशील सोडियम आयनों का प्रतिशत। दोस्तों जब हम बात करते हैं सेलाइन Soil की, एल्केलाइन Soil की या एल्केलाइन Soil Soil की हम बात करें, लवणीय मृदा, क्षारीय मृदा या ऊसर मृदा की जब हम बात करते हैं तो पीएच, ईसी और ईएसपी का एक चार्ट बना हुआ है। वहां से हर साल ऐसी कोई सी एग्जाम हो शायद जहां से क्वेश्चन नहीं बनता हो, तो आपको वो पूरा जो चार्ट है जिसमें पीएच भी दे रखा है, ईसी इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी भी दे रखा है और ईएसपी एक्सचेंजेबल सोडियम परसेंटेज भी दे रखा है, ये आपको याद करना है। तो यहाँ पर क्षारीय मिट्टी एल्कलाइन Soil का ईएसपी पूछा हुआ है।
अब यहाँ पर अगर आपको डायरेक्ट ईएसपी याद नहीं है तो मैं आपको तीनों प्रॉपर्टी उसकी बता रहा हूँ। एल्केलाइन जो सोइल होती है दोस्तों, क्षारीय मिट्टी, उसका पीएच मान, pH value is more than 8.5, तो इसका पीएच मान साढ़े आठ से ज़्यादा होता है, ग्रेटर देन 8.5। उसकी ईसी विद्युत चालकता जो होती है वो कितनी होती है, लेस देन 4, ठीक है, तो 4 से कम होती है। लेकिन ईएसपी पूछा हुआ है, इसकी ईएसपी 15 से ज़्यादा होती है, मोर देन 15। या मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एल्केलाइन सोइल की हम बात करेंगे, पीएच मोर देन 8.5, पीएच साढ़े आठ से ज़्यादा, ईसी इलेक्ट्रिक कंडक्टिव विद्युत चालकता 4 से कम, और ईएसपी जो होता है वो 15 से ज़्यादा होता है, मोर देन 15। ये आपको याद करना है दोस्तों, और बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो हर बार एग्जाम में रिपीट होता ही है। अ, अगले क्वेश्चन की हम बात करें, यहाँ पर दिया है इंटरवेनल क्लोरोसिस, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, लास्ट ईयर भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ये। इंटरवेनल क्लोरोसिस कौन से एलिमेंट की कमी से होता है? देखिए दोस्तों, इंटरवेनल क्लोरोसिस की हम बात करें तो किसी भी लीफ के अंदर, किसी भी पत्ती के अंदर वेंस के बीच में जो गैप होती है, जहां पे क्लोरोफिल भरा होता है, वहां पर पीलापन आ जाता है। तो वेंस जो होती है उनका कलर अलग होता है और बीच का जो हिस्सा होता है वो पीला पड़ जाता है। तो वेंस के बीच में, शिराओं के बीच का हिस्सा जब पीला पड़ जाता है उसको बोलते हैं इंटरवेनल क्लोरोसिस। और इसके दो कारण हैं, ये क्वेश्चन दो प्रकार से पूछा जाता है। Interveinal chlorosis in older leaves, पुरानी पत्तियों में इंटरवेनल क्लोरोसिस हो रहा है, पुरानी पत्तियां मतलब नीचे की पत्तियां, तो हमारा आंसर आएगा मैग्नीशियम। लेकिन क्वेश्चन आता है interveinal chlorosis in young leaves, young यानी कि अपर लीव्स, ऊपर की पत्तियों में अगर बात करेंगे तो ऊपर की पत्तियों में इंटरवेनल क्लोरोसिस का कारण क्या है, आयरन। तो आपको ध्यान रखना है कि इंटरवेनल क्लोरोसिस अंतःशिरीय हरिमाहीनता, शुद्ध हिंदी की हम बात करें अंतःशिरीय हरिमाहीनता के दो कारण है, पुरानी पत्तियां होगी तो मैग्नीशियम, नई पत्तियां होगी तो आयरन, आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the core metal of the chlorophyll, chlorophyll की कोर मेटल, क्लोरोफिल की मुख्य धातु किसे कहते हैं? दोस्तों मैग्नीशियम को क्लोरोफिल की कोर मेटल कहा जाता है। मैग्नीशियम जो होता है वो क्लोरोफिल के जो मॉलिक्यूल होते हैं, अणु होता है, उसके बिल्कुल सेंटर में पाया जाता है। और आपकी एग्जाम में पूछा क्वेश्चन है कि अगर किसी पत्ती को हम जलाएंगे, पत्ती को जलाएंगे तो हमें कौन सा एलिमेंट प्राप्त होगा? मैग्नीशियम प्राप्त होगा। क्योंकि क्लोरोफिल के सिंथेसिस के लिए, क्लोरोफिल के निर्माण के लिए कौन सा एलिमेंट जरूरी होता है? मैग्नीशियम। तो इसको क्लोरोफिल की मुख्य धातु कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आई I S S. देखिए आई I S S का फुल फॉर्म क्या है? Indian Institute of Soil Science. Indian Institute of Soil Science यानी कि भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान। और ये कहां पर स्थित दोस्तों? ये भोपाल में स्थित है। वैसे मैं आपको बता दूं, सोइल साइंस को लेकर के हम बात करें कि सोइल साइंस से रिलेटेड मृदा विज्ञान से संबंधित कहाँ कहाँ पर इंस्टीट्यूट स्थित है, तो आई I S S कहाँ पर है? भोपाल में है। फिर हम बात करेंगे central soil salinity research institute, ये जो कि करनाल में है, केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान। तो सेलाइन सोइल की हम बात करेंगे, सोइल सेलिनिटी की बात करेंगे तो लवणीय मृदा के लिए कहाँ पर है? करनाल में। फिर हम बात करेंगे national bureau of soil survey and land use planning, यानी कि N B S S L U P, तो ये national bureau of, uh, soil survey and land use planning कहाँ पर है? ये नागपुर में स्थित है। तो दोस्तों सोइल साइंस से संबंधित जो भी इंस्टीट्यूट जहाँ पर है ये आपको याद होना चाहिए। फिर हम बात करें अगले क्वेश्चन के बारे में, the indicator plant for the boron. Boron जो एक माइक्रो एलिमेंट है, बड़ा इंपॉर्टेंट तत्व होता है, इसके लिए कौन से प्लांट को इंडिकेटर प्लांट या सूचक पौधा कहते हैं? दोस्तों बोरोन के लिए इंडिकेटर जो प्लांट है वो सनफ्लावर होता है, सूर्यमुखी। तो सनफ्लावर जो है वो बोरोन के लिए इंडिकेटर प्लांट या सूचक पौधे का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये जो फार्मूला मैंने यहाँ पर लिखा है ये फार्मूला बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, कई बार आपकी एग्जाम में रिपीट हुआ है कि मिट्टी के अंदर पोरोसिटी का जो परसेंटेज है, मिट्टी में रंध्रावकाश का जो प्रतिशत है, उसको निकालने का फार्मूला क्या है। दोस्तों यहाँ पर पोरोसिटी परसेंटेज का फार्मूला है 100 और ब्रैकेट के अंदर है one minus B D upon P D, ठीक है, hundred one minus B D, B D यानी कि बल्क डेंसिटी, बल्क डेंसिटी यानी कि स्थूल घनत्व, अपॉन में बटे में क्या है पार्टिकल डेंसिटी, कण घनत्व। तो 100 one minus B D upon P D, bulk density upon particle density, ये पोरोसिटी को ज्ञात करने का फार्मूला है। कई बार लोग यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम इसमें किस प्रकार से क्या कुछ ऊपर नीचे अगर हो जाएगा तो परफेक्ट कैसे याद करें। मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, देखिए बी डी अपॉन में पी डी है, ऊपर क्या है बी डी, नीचे क्या है पी डी, याद कैसे करेंगे? बी का मतलब होता है बेटा, है ना, और पी का मतलब होता है पापा। अब मुझे बताइए बेटे और पापा में ज्यादा उम्र किसकी होती है? पापा बड़े हैं तो पापा नीचे हैं, और पापा के कंधे के ऊपर कौन बैठा हुआ है? तो पापा के कंधे के ऊपर बैठकर मेला देखने का काम किसने किया है? बेटे ने किया है। तो बेटे की उम्र कम है तो बल्क डेंसिटी की वैल्यू कम होती है, वो ऊपर आएगा, और पार्टिकल डेंसिटी की वैल्यू ज्यादा होती है वो नीचे आएगी। तो यहाँ पर जो फार्मूला है 100 ब्रैकेट के अंदर one minus B D upon P D, ये पोरोसिटी का फार्मूला है और कई बार एग्जाम के अंदर पूछा गया है, ये आपको याद होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the hidden soil erosion. Soil erosion मिट्टी का कटाव, हिडन यानी क्या? अदृश्य, यानी कि किसान को पता भी नहीं चलता और खेत की मिट्टी धीरे धीरे पानी के साथ में बह करके चली जाती है, उसको हम बोलेंगे फर्टाइल Soil का लॉस हो जाता है। उर्वर जो मिट्टी है, उपजाऊ मिट्टी, उसका नुकसान हो जाता है और इस प्रकार के क्षरण को अदृश्य क्षरण कहते हैं, हिडन इरोजन कहते हैं। दोस्तों शीट इरोजन, परतदार जो क्षरण होता है, जो कि सेकंड स्टेज होती है। पहली स्टेज है जब पानी गिरता है, बारिश होने की जब शुरुआत होती है, तो पहली स्टेज का नाम होता है स्प्लैश इरोजन, जिसको अपस्फुटन कहते हैं, पहला वाला स्प्लैश। सेकंड नंबर पर था शीट इरोजन, तो जब पानी बह करके जाता है after the saturation of the soil, मिट्टी जब संतृप्त हो जाती है और जब पानी बह करके जाता है तो मिट्टी के पार्टिकल जो ऊपर पड़े उनको भी वो बहा करके ले जाता है, किसान को पता भी नहीं चलता और ऊपर की लेयर जो है वो खेत से चली जाती है, तो उसको हिडन इरोजन या अदृश्य क्षरण कहते हैं। सेकंड स्टेज है ये, नाम इसका शीट इरोजन या परतदार क्षरण। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्टोमेटल रेगुलेटिंग एलिमेंट, ऐसा तत्व जो स्टोमेटा का रेगुलेशन करता है, स्टोमेटा की ओपनिंग और क्लोजिंग करता है, स्टोमेटा का संचालन करता है, स्टोमेटा को खोलने और बंद करने का काम करने वाले तत्व का नाम है पोटेशियम। और दोस्तों यही पोटेशियम एलिमेंट है जो कि प्लांट के अंदर डिसीज और इंसेक्ट रेसिस्टेंट पावर डेवलप करता है। आपकी एग्जाम में आया हुआ है, insect and disease resistant power of the plant is developed by which element, तो वो कौन सा तत्व है? पोटेशियम, जिसके अंदर, जिसकी वजह से पौधे में कीट एवं बीमारियों से लड़ने की क्षमता भी उत्पन्न होती है। तो डिसीज रेसिस्टेंस पावर भी पोटेशियम की वजह से आता है और स्टोमेटा का मूवमेंट जो है रेगुलेशन वो भी पोटेशियम की वजह से आता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, form of the nitrogen in urea, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यूरिया को हम किंग ऑफ Fertilizer या उर्वरकों का राजा कहते हैं। नाइट्रोजन के लिए सबसे अधिक इस्तेमाल किसका होता है? यूरिया का होता है। Most of the plant uptake nitrogen in which form, तो अधिकांश पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं? तो यहां पर बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। लोग समझते हैं कि सबसे ज्यादा प्लांट नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में लेते हैं, बिल्कुल सही है, एन ओ थ्री यानी कि नाइट्रेट के रूप में प्लांट नाइट्रोजन को अपटेक करेंगे। प्लांट को नाइट्रोजन हम देने के लिए क्या यूज करते हैं? यूरिया का यूज सबसे ज्यादा करते हैं। तो लोग यूं समझते हैं कि यूरिया में नाइट्रोजन नाइट्रेट वाली होती होगी, क्योंकि प्लांट नाइट्रेट के रूप में ही लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। प्लांट भले ही नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में लेते हैं और हम लोग नाइट्रोजन के लिए यूरिया का यूज करते हैं, ये दोनों बातें सही है, लेकिन यूरिया में नाइट्रोजन का फॉर्म होता है वो एमाइड होता है। आपको ध्यान रखना है, the form of the nitrogen present in the urea is amide form. तो यूरिया में नाइट्रोजन एमाइड के रूप में पाई जाती है। फिर मिट्टी में जब इस्तेमाल करते हैं तो दो बैक्टीरिया होते हैं, कौन-कौन से? नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोबैक्टर। ये दो बैक्टीरिया जो होते हैं ये फिर नाइट्रिफिकेशन की प्रोसेस के द्वारा फिर नाइट्राइट बनाते हैं जिसको प्लांट ले लेते हैं। तो यूरिया में नाइट्रोजन एमाइड के फॉर्म में होती है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, नाइट्रोजन इन एनहाइड्रस अमोनिया। ये जो एनहाइड्रस अमोनिया है इसको हम बोलते हैं निर्जल अमोनिया। और निर्जल अमोनिया में नाइट्रोजन कितना परसेंट पाया जाता है दोस्तों? ऑल ओवर दी Fertilizer, सारे उर्वरकों में सबसे अधिक नाइट्रोजन किसमें होती है?
एनहाइड्रस अमोनिया में ही होती है, निर्जल अमोनिया में कितनी? 80 से 82 परसेंट नाइट्रोजन होती है। लेकिन ये लिक्विड फॉर्म में पाया जाने वाला उर्वरक है, तरल अवस्था वाला है। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आए कि ओवरऑल में नाइट्रोजन का हाईएस्ट परसेंटेज किसमें होता है, तो एनहाइड्रस अमोनिया या निर्जल अमोनिया में होता है। लेकिन ऐसा क्वेश्चन आए name of the fertilizer containing highest amount of the nitrogen in solid fertilizer, जब ठोस उर्वरक की हम बात करें, चूंकि तो लिक्विड फॉर्म में आता है, तो ठोस उर्वरकों में सबसे अधिक नाइट्रोजन यूरिया में होती है, छियालीस परसेंट, फोर्टी सिक्स परसेंट। तो आपको ध्यान रखना है कि highest nitrogen in solid fertilizer, ठोस उर्वरक की हम बात करेंगे तो यूरिया आएगा, और highest nitrogen all over the fertilizer तो हम बात करेंगे फिर यहां पर एनहाइड्रस अमोनिया आ जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, SSP single super phosphate, SSP एकल सुपर फास्फेट, और इसमें कितने एलिमेंट पाए जाते हैं? एसएसपी एक ऐसा उर्वरक है जिसमें तीन तत्व जो है वो उपस्थित होते हैं। तो यहां पर three elements are present in SSP, कौन कौन से? सल्फर, फास्फोरस और कैल्शियम। सल्फर कितना परसेंट है? ट्वेल्व परसेंट, बारह परसेंट सल्फर होता है एसएसपी के अंदर। फास्फोरस कितना होता है? सिक्सटीन परसेंट, सोलह परसेंट फास्फोरस होता है। और कैल्शियम कितना होता है? लगभग नाइनटीन परसेंट। तो बारह परसेंट सल्फर, सोलह परसेंट फास्फोरस और उन्नीस प्रतिशत कैल्शियम होता है। आपको याद करना है कि एसएसपी में तीन एलिमेंट होते हैं, S for sulphur, P for phosphorus और सी फॉर कैल्शियम। हम बोलेंगे स प का, एस फॉर स, पी फॉर प और सी मतलब का, हम बोलेंगे सबका, सबका साथ सबका विकास। किसने कहा है? मोदी जी ने कहा है। हम बोलेंगे यहाँ पर एस एस पी में तीन तत्व है, स सल्फर, पी फास्फोरस, का यानी कि कैल्शियम। अगला क्वेश्चन दोस्तों, elements for the nitrogen fixation. Legume crop जो होती है, दाल वाली जो फसलें होती है, इनकी रूट में जो नोडल्स होते हैं, जो गठाने होती है, वहां पर नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए नाइट्रोजिनेज एंजाइम को एक्टिव करने वाला एलिमेंट कौन सा है? यानी कि ये जो मोलिब्डेनम होता है, हम बात करें कि elements for the nitrogen fixation is molybdenum, तो मोलिब्डेनम जो होता है दोस्तों, ये मोलिब्डेनम दाल वाली जो लेग्यूम क्रॉप होती है उनकी रूट में जो नोडल्स बनती है वहां पर नाइट्रोजिनेज एंजाइम को एक्टिव करता है, जिससे वहां पर ग्रंथियां बनती है, नोडुल फॉर्मेशन होता है, और फिर वहां पर राइजोबियम बैक्टीरिया जो होता है वो सिम्बायोटिकली नाइट्रोजन फिक्स करता है। तो दाल वाली फसलों की जड़ों में गठानों का निर्माण करने के लिए, नोडुल फॉर्मेशन के लिए कौन सा एलिमेंट जिम्मेदार होता है? मोलिब्डेनम जिम्मेदार होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, V A M help in, ये जो वी ए एम है ये क्या मदद करता है? पहले हम बात करेंगे वी ए एम का फुल फॉर्म क्या है, vascular arbuscular mycorrhiza. V for vascular, A for arbuscular, M for mycorrhiza. तो वेस्कुलर अर्बस्कुलर माइकोराइजा है दोस्तों, ये जो है ये मिट्टी में जो फास्फोरस पड़ा है उसके अपटेक में, उसके एब्जॉर्प्शन में मदद करता है। तो हम कहेंगे माइकोराइजा जो होता है या वेस्कुलर अर्बस्कुलर जो माइकोराइजा है ये मिट्टी में पड़े हुए फास्फोरस का अवशोषण करने में मदद करता है। और ये जो माइकोराइजा दोस्तों ये root of the higher plants and fungi, उच्च वर्गीय जो पौधे हैं उनकी जड़ और कवक की दोस्ती है और एक सहजीवी संबंध है जो फास्फोरस के अवशोषण में मदद करता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हमें अगर फास्फोरस निकालना हो तो P2O5 में किसका इंटू करें कि हमें फास्फोरस मिल जाए? For obtain the percentage of the phosphorus in P2O5, तो मल्टीप्लिकेशन किसका करेंगे? तो ये फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी आपकी एग्जाम में कई बार पूछा हुआ दोस्तों कि जो फार्मूला है 49 नंबर पे P is equal to P two O five into zero point four three, इस फार्मूले का हम बात करें तो ये कई बार एग्जाम के अंदर पूछा गया है। और अगर P2O5 में हम इसका इंटू कर देंगे 0.43 का तो हम P का परसेंटेज निकाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है और आज का अंतिम क्वेश्चन है। और इसके पहले कि मैं आज का अंतिम क्वेश्चन रिपीट करूं, यहाँ पर आपको मैं कह रहा हूं कल का हमारा वीडियो लेक्चर जो रहेगा वो एनिमल हस्बेंड्री पशुपालन के ऊपर रहेगा। तो आप लोगों को सारे सिस्टमेटिक तरीके से अगर लेक्चर देखना है, आपके जो रिव्यू, आपके जो कमेंट आ रहे हैं, आपकी जो लाइक्स आ रही है, उन्हीं से हम लोगों को एनर्जी मिलती है। तो आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब भी करवाना है, वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर भी करना है, ताकि इस सुविधा का लाभ हर कोई छात्र घर बैठे ले सके। और जिन छात्रों को बॉटम लेवल से शुरू से सारे डिपार्टमेंट पढ़ना है तो वो लोग हमारा जो गूगल के प्ले स्टोर पे हमारा मोबाइल एप्लीकेशन है Apical Agri Academy, उसको वो लोग डाउनलोड कर सकते हैं और घर बैठे ही एग्रीकल्चर के सारे डिपार्टमेंट को बिल्कुल घर बैठे अपने मोबाइल में प्राप्त कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज का लास्ट क्वेश्चन है हमारा, नाइट Soil किसे कहते हैं? What you mean by night soil? दोस्तों नाइट Soil जिसको हम हिंदी में रात्रि मृदा कहते हैं, लेकिन एक्चुअल में नाइट Soil का मतलब होता है the manure which is obtain from the human excreta. Manure obtain from the human excreta यानी कि मानव के मलमूत्र से तैयार होने वाली खाद को हम लोग नाइट Soil कहते हैं। तो नाइट Soil मतलब क्या? Manure obtain from the human excreta या मानव के मलमूत्र से प्राप्त खाद। साथियों इस प्रकार से ये आज भी मैंने 50 क्वेश्चन जो है 50 क्वेश्चंस ये Soil साइंस, Manure और Fertilizer के ऊपर आपके लिए तैयार किए थे। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है इनका जो पैटर्न है ये आपको समझ में आया होगा। कोई अगर समस्या भी आ रही है क्वेश्चन को समझने में करने में तो आप लोग बिल्कुल कमेंट बॉक्स में अपना रिस्पॉन्स दे सकते हैं। और कल के वीडियो के लिए आप बिल्कुल तैयार रहिए और तब तक घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, पढ़ाई करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।